हम महिलाओं को घर और kitchen के काम में बहुत सारी समस्याओं का सामना करना होता है। इन समस्याओं का समाधान वक्त पे ना किया जाए तो हमारे बहुत सारे पैसे लग जाते हैं। आज का यूज़फुल टिप आपके बहुत ही काम आने वाले हैं, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। पहला यूज़फुल टिप है मेरा चाय के कप को लेके। चाय का कप हमारे घर में आता ही होता है। ये जो चीनी का कप होता है, इसमें अक्सर ऐसा होता है कि ये बहुत जल्दी टूट जाया करते हैं। कभी-कभी तो ऐसा होता है कि चाय डालते ही हैंडल हमारे हाथ में रह जाता है और चाय का कप टूट जाया करता है। तो हम ऐसा क्या करें कि जो हमारे चाय के कप हैं ये बहुत लंबे टाइम तक हमारे घर में चलें। चीनी के कप हैं, टूटेंगे पर ये एकदम से ही ना टूटे कि महीने दो महीने भी ना चले। तो इसके लिए आप एक छोटा सा स्टेप को फॉलो करेंगे ना तो आपके चाय के कप बहुत लंबे वक्त के लिए सेफ रहने वाले हैं। तो हमने क्या करना है, एक बाउल में पानी लेना है और जैसे ही मार्केट से हम चाय के कप लाते हैं, पहले हमने चाय नहीं डालना है, इन्हें पानी में डालना है। आप पानी में डालने के बाद कम से कम पाँच घंटे के लिए इन्हें छोड़ दीजिएगा। आप देखेंगे इसमें से कुछ बबल्स निकल रहे हैं। इन बबल्स की वजह से ही जो चाय के कप होते हैं वो बहुत जल्दी टूट जाया करते हैं। कभी-कभी तो गर्म चाय डालते ही हैंडल चाय के कप से अलग हो जाता है। तो अब अगर आप ये स्टेप को फॉलो करते हैं तो आप देखेंगे इसके जो बबल्स हैं पानी की वजह से वो भर जाएँगे, यानी कि चाय का जो कप है वो भारी हो जाएगा, जिससे आपके चाय डालते ही चाय के कप टूटने वाले नहीं हैं। यहाँ आप बबल्स को क्लियरली देख पा रहे होंगे। ये वाला यूज़फुल टिप आपने ज़रूर अप्लाई करके देखना है, क्योंकि इसकी वजह से आपके जो कप है उनकी लाइफ भी बढ़ जाएगी और चाय के कप जल्दी से टूटने वाले नहीं है। तो ये पानी वाला ट्रिक को तो आप यूज़ करके ज़रूर देखिएगा, आपके बहुत ही काम आने वाला है। अगला यूज़फुल टिप है मेरा बेडशीट को लेके। जब भी हम बेडशीट को धूप में डालते हैं, हम हमेशा बेडशीट में क्लोथ क्लिप लगाते हैं, पर जब हम क्लोथ क्लिप लगा देते हैं उसके बावजूद जब हवा आता है तो बेडशीट क्या होता है ना, कुछ इस तरीके से उलट के उल्टा हो जाता है, यानी कि जिस तरीके से हमने इसे लगाया है वैसा हमें ये मिलता नहीं है। गर्मियों का सीज़न है तो थोड़ा बहुत तो हवा चलता ही है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हमें बार बार फेस करनी होती है। तो आप क्लोथ क्लिप को कुछ इस तरीके से लगाइए, जिस तरीके से मैंने आपको दिखा रही हूँ, बिल्कुल इस तरीके से आपने क्लोथ क्लिप को बेडशीट पे लगाना है। हर तरीके का जो बड़ा कपड़ा है उस पर आप ये ट्राई आउट कर सकते हैं, यहाँ तक कि आप शर्ट पैंट पे भी कर सकते हैं जब वो हवा की वजह से उल्टे हो जाते हैं। तो इससे क्या होगा, कितना भी हवा आ जाए आपका जो बेडशीट है, जो बड़ा कपड़ा है वो पलटने वाला नहीं है। अगला यूज़फुल हैक है मेरा डोरमेट को लेके। तो इस तरीके का ग्रीन डोरमेट आजकल हर घर में यूज़ होता है, ये देखने में भी काफ़ी सुंदर लगता है, पर इसके जो रेशे होते हैं ना ये बहुत जल्दी निकल जाया करते हैं। तो इसको क्लीन करते वक्त अगर आप एक सावधानी अपनाते हैं तो ये डोरमेट आपका सालों साल चल सकते हैं। तो आपने क्या करना है, पहले तो इस पर पानी डाल देना है। डोरमेट एक तो बहुत ज़्यादा गंदा होता है, घर में सबसे ज़्यादा गंदा डोरमेट ही होता है, तो इसको आप क्लीन हमेशा करें।
डेटोल लिक्विड्स है या डेटोल जो नहाने वाला साबुन होता है इससे, क्योंकि इसके जितने जर्म्स है उनका ख़त्म होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि घर के बिल्कुल मेन गेट पे ये रखे होते हैं जिससे हमारे घर में बहुत सारे डस्ट और वायरस आ जाते हैं। तो आप इसे हमेशा अच्छे तरीके से क्लीन करें। इसके बाद में ये जो ग्रीन वाला डोरमेट है, इसे क्लीन करने के लिए कभी भी ब्रश का यूज़ ना करें। ये जो सीख वाली नारियल झाड़ू आती है, इसका यूज़ करें। इससे ये अच्छे से क्लीन हो जाएँगे और इसके जो रेशे हैं ये टूटने वाले नहीं हैं, क्योंकि जब रेशे टूट जाएँगे तो ये डोरमेट देखने में बिल्कुल सुंदर नहीं लगेगा। तो आप ये सीख वाले झाड़ू वाला ट्रिक यूज़ कर सकते हैं, इससे डोरमेट को कोई नुकसान भी नहीं होता है और इसके जो रेशे हैं वो भी नहीं टूटने वाले हैं। तो ये वाला यूज़फुल ट्रिक आप ट्राई आउट करके देखिएगा डोरमेट के लिए। डोरमेट के लिए बिल्कुल सेफ़ और सिक्योर है, डोरमेट भी क्लीन हो जाएगा और रेशे भी नहीं निकलने वाले हैं। अगला यूज़फुल हैक है मेरा, जब भी हम सब्जी बनाते हैं तो प्याज को भूनते हैं तो आप उस वक्त चुटकी भर नमक ज़रूर डाल दिया करें। इससे क्या होता है कि जो प्याज है वो अपना कलर बहुत जल्दी बदल देता है, क्रिस्पी हो जाते हैं। जो वक्त तीन मिनट का है आप देखेंगे डेढ़ मिनट के अंदर ही आपके जो प्याज है वो बहुत जल्दी से गोल्डन कलर हो जाने वाला है। अगला यूज़फुल हैक है मेरा इस तरीके की बीन्स को लेके। जब हम बीन्स को तोड़ने बैठते हैं यानी कि कटिंग करने बैठते हैं तो बहुत ज़्यादा टाइम चले जाता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा होती है और उतना ही ज़्यादा टाइम लेती है। तो इसके इन बीन्स को जल्दी से काटने के लिए हम यहाँ रबर बैंड का यूज़ कर सकते हैं। तो इस रबर बैंड को हम यूज़ करेंगे सब्जी की कटिंग के लिए। तो ये देखने में आपको छोटा सा ट्रिक लग रहा होगा, पर यकीन माने जब आप इसे यूज़ करेंगे ना तो आपके बहुत ज़्यादा टाइम सेविंग होने वाली है। तो मैंने यहाँ बीन्स को लिया है और बीन्स को कुछ इस तरीके से अच्छे से टैप करते हुए एक साइड में कर लेना है। जिस तरीके से मैं अपने हाथों से कर रही हूँ ना, बिल्कुल इसी तरीके से करना है। मार्केट में भी आप देखते होंगे रबर बैंड से कुछ इस तरीके से बीन्स को कलेक्ट करके यानी इकट्ठा करके रखा जाता है, जिससे वो बेचने में आसानी होती है। पर ये वाला ट्रिक ना हम घर में भी यूज़ कर सकते हैं सब्जियों को कटिंग करने के लिए। अभी भी देख सकते हैं रबर में काफ़ी जगह है। वैसे मैं थोड़ा-थोड़ा ही करके कर लेती हूँ क्योंकि ये मुझे ज़्यादा आसान लगता है, पर आप चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा और ज़्यादा बीन्स ले सकते हैं। और अच्छे से इसको थोड़ा सा करते हुए इसके लास्ट वाले छोर पे रबड़ को हमने इस तरीके से घुमाते हुए ले जाना है। आप देखेंगे आप एक साथ ही करीब 25 से 30 बीन्स को एक साथ कटिंग कर सकते हैं। एक एक बीन्स को काटते रहेंगे तो हमारा जो काम दो से चार मिनट में हो सकता है ना, उस काम के लिए हमें पंद्रह से बीस मिनट लग जाते हैं। तो ये छोटे छोटे ट्रिक आप यूज़ करते हैं तो आपका बहुत सारा टाइम सेविंग हो जाने वाला है। बिल्कुल ही एक साइज़ का बीन्स भी कटने वाला है और हमारा जो टाइम है वो भी बहुत कम होने वाला है। तो रबड़ वाले ट्रिक को आप यूज़ कर सकते हैं भिंडी पे, और इस तरीके का किसी भी बीन्स आता है उस पर आप ये वाला ट्रिक यूज़ कर सकते हैं। सब्जी बहुत आसानी से और बहुत ही कम वक्त में कट के रेडी हो जाएगी। तो ये वाला ट्रिक आप ज़रूर यूज़ करके देखिएगा, मुझे बहुत ही आसान लगा। बीन्स भी एक साइज़ की कटी है, छोटी बड़ी भी नहीं है और एक साथ बहुत सारी बीन्स कट के रेडी हो गई है। तो आप इसे ज़रूर अप्लाई करके देखिएगा।
ये वाला यूज़फुल टिप आपके बहुत ही काम आने वाला है। ऐसा होता है कभी कभी कि एक ही दिन में हमारे घर में तीन से चार सब्जियाँ बन जाती है तो हम क्या करते हैं, एक ही साथ बहुत सारे प्याज कटिंग करके रख लेते हैं, पर इसमें से ना एक बैड स्मेल आने लग जाती है तो इसके लिए आप लौंग का यूज़ कर सकते हैं। आप इसमें लौंग डाल दीजिए, अच्छे से कवर करके आप इसे फ्रिज में रख सकते हैं। ये दो दिन तक चल जाएगा, किसी तरीके की कोई बैड स्मेल नहीं आने वाली है। तो ये ट्रिक आप इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। अगला यूज़फुल हैक है मेरा कपड़ों को लेके। तो हमारे कपड़ों में कुछ फैब्रिक ऐसा होता है जिसमें बहुत जल्दी ना रिंकल्स आ जाते हैं तो इसके लिए आप यहाँ आइस क्यूब का यूज़ कर सकते हैं। तो जब कपड़ा हम पूरी तरीके से क्लीन कर लेते हैं और एक बार जब हम इसे डिप करके सुखाने के लिए डालते हैं, तब ये वाला ट्रिक आपने यूज़ करना है। आइस क्यूब इसमें डाल देना है और जब तक आइस क्यूब मेल्ट ना हो जाए तब तक हमें इसे पानी में रहने देना है। उसके बाद में नॉर्मल तरीके से आप कपड़े को निचोड़िए और डाल दीजिए। आप देखेंगे कपड़े में किसी तरीके के रिंकल्स नहीं होते हैं। हर कपड़े में ये ट्रिक काम नहीं करेगी, उन्हीं कपड़ों पे काम करेगी जिस पे रिंकल्स होते हैं। बहुत सारी शर्ट होती है, कुर्ते ऐसे होते हैं जिनमें रिंकल्स आ जाते हैं जिसकी वजह से हमें इन्हें लॉन्ड्री तक भेजना पड़ता है। तो ये वाला ट्रिक आप यूज़ करते हैं तो आप बहुत सारे पैसे घर पे ही बचा सकते हैं। तो इसे अभी आप ज़रूर ट्राई आउट करके देखिएगा। अगला यूज़फुल हैक है मेरा बेडशीट को लेके। गर्मियों के सीज़न में बेड पर बेडशीट हम डालते ही हैं, उसके लिए आप एक ट्रिक यूज़ कर सकते हैं। आपने एक इस तरीके से प्लास्टिक वाली या कपड़े वाले जो भी थैली आपके पास है उसमें आपने बेडशीट को डाल लेना है। ये वाला यूज़फुल ट्रिक आपकी पूरी गर्मी काम आने वाला है और एक बार आप इसे अपनाते हैं तो यकीन मानिए आप इसे बार बार करना चाहेंगे। आपने इस बेडशीट को, पूरे बैग को फ्रिज में डाल देना है लगभग आधे घंटे के लिए। अगर आपको बहुत जल्दी इसे ठंडा करना है तो आप 10 मिनट के लिए फ्रीज़र में डाल सकते हैं और अगर आपके पास टाइम है तो आधे घंटे के लिए आप इसे फ्रीज़ में ज़रूर डाल दीजिएगा। आप देखेंगे बेडशीट ना पूरी तरीके से अच्छा ठंडा हो गया है और इस बेडशीट को अब आप बेड पे डालिए। अब आप दिन में बेड पे आराम करने जाइए या रात को सोने के टाइम पे जाइए, आपको बेडशीट बिल्कुल ठंडा ठंडा मिलेगा और बहुत अच्छे सा नींद आने वाला है। तो ये वाला यूज़फुल ट्रिक आप ज़रूर अप्लाई करके देखिएगा बेडशीट के लिए। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखने के लिए धन्यवाद।